नमस्कार आप सभी सुन रहे हैं सूजस आवाज राजस्थान में प्रदेश की एहम ख़बरें दो दुधरो गायो भैसों को प्रती पशु 40,000 रुपे का मुफ्त बीमा करके दे रही है इस अवसर पर मुख्यमंत्रे शो कहलोत ने लंपी आपदा में पशु पालकों को दिये आर्थिक संबल सहित अपनी सरकार की फ्लैक्शिप योजनाओं की चर्चा की आज जो प्रोग्राम रखे गए हैं आपको मालूम है कि आज इस प्रिकार से फ्लैक्शिप प्रोग्राम रखे गए हैं इसको टी वित्रन भीवा दिवयंगों के लिए अभी लंपी रोग में गाया मर गी थी आप सब को मालूम कि आमने 40,000 बे दिये प्रति प्रसुबालक को इंद्रा गांडी की नाम से इस्पान मॉबाइल मिल रहे हैं एक करोड़ 35,000 महिलाओं को मेंगर आज शिविच चार रहे हैं और आज जो लांचिंग हो रही है मुझे खुशी है आज जो मैंने वादा किया मुख्यमंत्री ने महिलाओं को इंद्रा स्मार्टफोन दिये और मेधावी चात्राओं को स्कूटियां वितरित की उन्होंने पशुपालन कार्मिकों के लिए कुछ महित्पून एलान भी किये इस अफसर पर इंद्रा गया सिलिंडर के बीस लाक लावार्टियों को असी करोड रुपे की सबसीडी डीबीटी की गई पालरहार योजना के लावार्टियों को भी राशी का हस्तान तरण किया गया इस आयोजन से प्रदेश के सभी जिले विसी से चुड़े सभी जिलों में वशुपालकों को हाथो हाथ काम धेनों बीमा योजना की पॉलिसी दी गई देविसान मंतरी शकुतला रावत ने भीलवाडा डेरी के रिकॉर्ड दुग्द संकलन की चर्चा करते हुए गेलो सरकार की फ्लेक्शिप योजनाओं का खास जिकर किया आज का सम्मेलन ये गुलापुरा में एतिहासिक सभा होने जारी है और राजस्तान सरकार की जो पूरे पात साल में एक-एक योजना इस्कूल क्रमोनात हुए अंग्रेजी माध्यम खुले कॉलेज खोले गए राजस्तान की व्रधावस्ता पेंशन अब एक अजार रुपे कर दी पालन हार पंद्रा सो रुपे कर दी व्रधावस्ता पेंशन अब बढ़ती जाएगी हर साल और एक-एक योजना पूरे राजस्तान के हर गाओं, हर धानी, हर कस्बे को प्रभावित करती हर व्यक्ति को टच करने वाली योजना है मुक्यमंत्री ने गुलाबपुरा में करीब 932 करोड के 409 विकासकारियों का शिला न्यास और लोकार पंड किया भीलवाडा डेरी में 5 लाख लीटर क्षमता के नए संयंत्र का भी उद्घाटन किया गया समारों में स्कूली चात्राओं ने सांस्कृतिक कारेक्रम में गहलोत सरकार की योजनाओं की आकरशक संगीत में प्रस्तुतियां भी थी और प्रदेश के विकास के लिए मुक्यमंत्री स्तर पर जारी कुछ महत्वपूम स्वीकर दिया ड्रेनेज और गंदे पानी के ट्रीटमेंट के लिए 50 नगरी निकायों को 200 करोड रुपे मिलेंगे इस राशी से जल जमाव इलाकों में ट्रीटमेंट प्लांट सहित कई काम कराये जाएंगे जैब प्रुग्रियामीन के चाकसो में सेंटर ओफ एक्सिलेंस इन पंच करम सेंटर की स्थापना होगी इस पर 45 करोड रुपे खर्च होंगे चित्वरत रावत चूंडा पनोर्मा बनेगा इसमें उनके दितितों की जीवनत जानकारी मिल सकेगी सत्वरत रावत चूंडा अपने वचन पालन और त्याग के लिए मेवाड के भीश में पितामा कहे जाते हैं नए जिलों अनुपगड में आयूश और बालोतरा में आरुवेट चिकित साला है खोला जाएगा दोनों अस्पेटालों के लिए आरुवेट चिकित साधिकारी सहित 22 प्रदों का स्रेजिन होगा साधिया आपको ये भी बता दे कि आयूश विभाग के सीनियर नर्स या कमपाउंडर्ज अब नर्सिंग अफसर के लाएंगे पी डबलूडी के 16 डिवीजिनल कार्यालेओं में डिवीजिनल एकाउंटन्ट के पत बनाए गए हैं ये डिवीजिनल आफिस निवाई, कठूमर, रामगड, सुल्तानपूर, सुजानगड, जायल, नारायनपूर, तारानगर, बसेडी, फागी, मडरायल, लक्षमणगड, लालसोट, बेनेश्वर, वेर और नाच द्वारवे हैं अनुकंपन युक्ति के 26 मामलों में शिथिलता दी गई है गरतलब है के चार साल में करीब 1400 आविदकों और 3821 मृतिक आशृतों को नौकरियां दी जा चुकी हैं आप सुन रही हैं सुजस आवाज राजस्थान साथ जुलाई तो आप सब को याद हो की ही राजसरकार की योजनों की पहुँच सरल बनाने के लिए मुखे मंतरी ने आप से मौलिक अंदाज में वीडियो बना कर सरकार को भेजने को कहा था जिसे नाम दिया गया था जन सम्मान वीडियो कांटेस्ट उस कॉंटेस्ट में वीडियो भीजने के अवधी कल खत्म हो गई लेकिन जिस उत्साह और इनोवेशन से आप सब में वीडियो बनाए वे बहुत यूनीक थे अब गैलो सरकार आप से गुजरिश करती है कि आप अपना टेलेंट राजिस्थान मिशन 2030 के लिए दिखाएं इसके लिए आपके पास 18 विशे होंगे वीडियो पहले की तरह साजा करने होंगे और इनाम राशी भी वो ही रखी गई है तो देर किस बात की उठाइए मोबाइल, सोची आइडियाज, बनाएए वीडियो ताकि 2030 तक राजिस्थान बन सके देश का नमबर वन राज्य बहराल जन समान वीडियो कॉंटेस्ट के आज घोशित परिणामों पर एक नजर आज के जारी परिणामों की पहली विजेता रही बीकानेर जिली की शूभा कवर, जिने एक लाख रुपए की नामराशी दी गई, उन्होंने गीत के माध्यम से समझाई रज्जिस सरकार की योजनाएं पचास हजार रुपए की नामराशी के साथ दूसरे स्थान पर रही चित्तोडगर जिली की नर्बदा देवी, जिनोंने गेगवरकर्स पर चलाई जा रही रज्जिस सरकार की योजनाएं और कानूनों पर विस्तरत वीडियो बना कर शिर किया था पच्चिस हजार रुपए की नामराशी के साथ तीसरे स्थान पर रहे शैतान सिंग मीना जो भीलवाना जिले से तालुक रखते हैं उन्होंने संगीत बद्ध कर समझाई रज्ज सरकार की योजनाएं इसके साथ ही सौपरती भागियों ने जीते एक-एक हजार रुपए के प्रेणा पुरसकार अब सुनिये जिलू का राउंड अप कोटा हवाई अड़े के लिए यू आईटी ने जमीन मुहया करा दी है नगरी विकास मंतरी शांदी धारिवाल ने केंदर से हुए पत्र वेवहार का ब्योरा देते हुए कहा कि राज्य सरकार ने अपने स्तर पर सारी वेवस्थाएं कर ली हैं उन्होंने ये भी बताया कि पुराने ऐरोड्रोम की जमीन का स्वामित तो अपने पास रखकर महां मिनी सच्वाले और ग्रीन जोन दिक्सित करने की योजना है विद्धे अर्थियों के जिम्मेदार नागरिक बनाने में शिक्षक की महदबून भूमे का है ये कहना है सामाजेकनाय अधिकारिता मंतरी एक आराम चूली का शिक्षक दिवस पर अलवर में हुए जिलास्तरी समारों में उन्होंने उपिये सहित शिक्षक हित में उठाया गये खादमों और शिक्षक खेतर में घैलोस सरकार के नवाचारों की चर्चा की उर्जा मंतरी भावर सिंग भाटी ने बीकानेर जिले के छिला कश्मीर से राव वाला तक 10 किलो मीटर सड़क का शिला नियास किया उन्होंने नर्माण कारियों में गुनवत्ता बनाए रखने की बात कही उर्जा मंतरी ने मजबूत सड़क तंत्र सहित गैलोत सरकार की कई उजनाओं की चर्चा की खेल राज्य मंतरी एशुक चांदरा ने मुंदी जिले की भीमलत प्रागिर्टिक वैली में लव कुश्वाटिका का लोकार बंड किया इसके विकास पर करीब दो करोड रुपे खरच हुए हैं उन्होंने कहा है कि जल जंगल जमीन संडरक्शन के तहट ये मुख्य मंतरी की बजट खोशना थी जो आज सब के सामने है यहाँ अब टाइगर सेंच्छी भी हो गई है इन सबसे परिटन बढ़ेगा तो रोजगार के अफसर भी पैदा होंगे इस मौके पर परियावरेन और वन्नेजीव संडरक्शन में उम्दा काम करने वालों को पुरिस्क्रिक भी किया गया बीस सूतरी कारेकरम के उपाध्यक्ष वल्लब राम पाटीदार ने डूमरपुर में विभागी ये बैठक बुलाई उन्होंने लक्ष आधारित काम करने और गहलोत सरकार की मनशा के अनुरूप आम जनकी समस्याएं दूर कर उन्हें राहत पहुंचाने की बात कही जालवाड प्रिशासन इस जिले में राशन दुकान खुलने के चुकलोगों से 8 सितंबर तक आवे दिन मांगे हैं यहां चार तहसीलों एक नगर परिशाद और एक नगर पाली का क्षितर में बुकान एलॉट होनी है जिलारसत अधिकारी ने बताया कि आवे दन सम्बंदी सारी जानकरी वेब साइट पर उपलब दहे धौलपूर जिले को एनीमिया मुक्त बनाने के लिए शक्ति दिवस मनाया गया CMH और डॉक्टर जैनती लाल मीरा ने बताया कि हर मंगलबार को सरकारी स्वास्ते केंद्रों, स्कूलों और आंगनबाडियों में एनीमिया के स्क्रीनिंग, जाच, इलाज और जागरूकता के लिए कई गतिविधियां होती है कल श्री कृष्ण जन्माष्ट में है, प्रदेश भर में इस पावन पर्व का उच्साह नजर आ रहा है कृष्ण मंद्रों में सजावट का काम पूरा हो चुका है और विशेश जहांकियां सजाई जा रही है जैपुर के तो आराद्य ही श्री राधा गोविन देव जी हैं यहां भक्तों के आस्ता अलग ही स्थर पर है और चारों तरफ गूंज है राधा कृष्ण की और जन्माश्चमी के अफसर पर मुख्यमंत्री शेशो गहलोत ने आज भी लवाडा में शाम कधा का आनंद लिया तो यह थे आज के समाचार मिलते हैं फिर तब तक के लिए नमस्कार